हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। कैसे हो आप सब? Welcome to Priti's kitchen. आज मैं आपके साथ बाजरे के आटे से दो एकदम हेल्दी रेसिपी लेके आई हूँ। इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे तीन वाटी भर के बाजरे का आटा लिया हुआ है। एक वाटी भर के मैं हल्का सा खट्टा दही डाल रही हूँ। यहाँ पे पालक को भी मैंने अच्छे से धो के सुखा के लिया हुआ है, कट करके। एक वाटी भर के लिया है, बड़ा वाटी भर के। और एक वाटी बड़ा भर के मैंने मेथी ली हुई है। मेथी को भी अच्छे से धो के सुखा के लिया हुआ है मैंने। साथ में थोड़ा सा हरा धनिया मैं डाल रही हूँ। आप इसमें अपनी पसंद की और भी सब्ज़ियाँ ऐड कर सकते हैं, भाजी भी ऐड कर सकते हो, जैसे कि सरसों है। देखो, अभी मैंने क्या किया, इस सभी चीज़ों को अच्छे से मिला के लेना है। एक वाटी दही डाला है ना, और दही हल्का सा खट्टा लेना, फीका दही मत लेना। और दही नहीं डालना है तो आप छाछ से भी ये नाश्ता बना सकते हो, या फिर पानी डाल दीजिए और फिर नींबू का रस डाल सकते हो। देखो, इस तरह से पहले मैंने इसी तरह से मिक्स करके लिया है और फिर थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है। देखो, ऐसे करने से क्या होगा, सब्ज़ी अपने पानी रिलीज़ करेगी। अपने दही के साथ पहले ही घोल को मिक्स करेंगे ना, और पहले ही ज़्यादा पानी डाल दिया तो बनाने के लिए, नाश्ता बनाने के लिए दिक्कत होगी। इसीलिए थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाइए और बैटर को बना के लीजिए। देखो, अच्छे से मिक्स करते लेना है। एक गाढ़ा बैटर हम लोग को यहाँ पे रेडी करना है। देखो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इस तरह से मैंने घोल रेडी करके लिया है। यहाँ पे एक बात याद दिला दूँ, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया रहेगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। देखो, यहाँ पे अभी मैं सफ़ेद तिल डाल रही हूँ। दो बड़े चम्मच भर के सफ़ेद तिल है। ये हरा वाला लहसुन था मेरे पास तो वो डाल रही हूँ। आप सादा लहसुन भी डाल सकते हो, कट करके डालिए। अदरक मिर्ची का पेस्ट, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, थोड़ी सी हींग डाल रही हूँ, साथ में थोड़ा सा जीरा, कच्चा जीरा ही मैं इसमें इस्तेमाल कर रही हूँ। अजवाइन थोड़ी सी डाल देनी है और फिर इस तरह से मिक्स करना है। देखो, अच्छे से मसालों के साथ मैंने मिक्स करके लिया। बेसिक मसालों से भी एकदम हेल्दी नाश्ता आप बना सकते हो। मुझे यहाँ पे हल्का सा कलर डल लग रहा था तो मैंने और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दिया है और इस तरह से घोल रेडी करके लिया। देखो, आप भी इस तरह से नाश्ता बना के ज़रूर ट्राई करना। वेट लॉस जर्नी पे हो तो भी ये नाश्ते को आप ले सकते हो। बच्चों के टिफिन बॉक्स में भी आप इसको डाल सकते हो। अभी नमक डाल के लेंगे हम लोग स्वाद अनुसार और फिर अच्छे से मिला के लेंगे इसको भी। इस तरह से करने से कैसे बैटर में एक कंसिस्टेंसी अच्छी आती है, इसीलिए एक एक चीज़ें डालते जाइए और मिक्स करते जाइए।
अभी देखो इस तरह का रनिंग कंसिस्टेंसी में रहना चाहिए। हल्का सा गाढ़ा है, डोसा बैटर वगैरह कैसा रहता है उससे थोड़ा सा और गाढ़ा है, उतना पतला नहीं करना है अपने को बैटर को। अभी क्या करना है, इसमें थोड़ा सा हम लोग खाने वाला सोडा रहता है ना, वो डाल रहे हो। आप चाहिए तो इनो भी डाल सकते हो, मगर एकदम कम डालना। खाने वाला सोडा एक चुटकी भर के देखो मैंने डाला है, जिससे हमारा नाश्ता सॉफ्ट का सॉफ्ट बना भी रहेगा। अभी अच्छे से मिला के लेंगे थोड़ा सा सोडा और ऊपर पानी डाल के लिया, जिससे एक्टिवेट हो जाए, और मिक्स करके लिया। हल्के से तवे को गर्म करके लिया हुआ है और थोड़ा सा तेल में डाल के ले रही हूँ इस पे। काफ़ी कम तेल घी में ये नाश्ता बन जाता है। मैं यहाँ पे तेल पे बना रही हूँ, आप चाहिए तो घी बटर किसी में भी ये नाश्ते को बना सकते हो। थोड़े से सफ़ेद तिल डाल के लेती हूँ और फिर एक चम्मच भर के बैटर डालेंगे। ढोकड़ा वगैरह आपने काफ़ी टाइम खाया रहेगा, ढोकड़ा है, हांडवो है, तो उसी में ये चमचमिया है, गुजरात की फेमस डिश है। ट्रेडिशनल ये डिश बहुत बनती थी गाँव वगैरह में। अभी इसको अपने को थोड़ा सा ऊपर से और तेल डाल देना है और लो फ्लेम पे अच्छे से पकने देना है, क्योंकि आटा कच्चा है इसीलिए लो फ्लेम पे पकने देंगे तो मस्त हमारा ये नाश्ता क्रिस्पी बनेगा। अभी मैंने इसको क्या किया, एक तरफ से पक जाने के बाद देख लेना है, ऊपर से ड्राई लगेगा, उसके बाद इसको पलट के लीजिए। पहले ही आप पलटने जाओगे तो तवी में चिपक जाएगा नाश्ता, इसीलिए हल्का सा पक जाए उसके बाद अलटते पलटते गैस की फ्लेम मीडियम रखते हुए अपने को नाश्ते को सेक के लेना है। ये नाश्ता बनने आप देखो तो पाँच से दस मिनट का ही टाइम लगेगा, उससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। आप भी बना के जरूर ट्राई करिए। देखो कितने मस्त लग रहे हैं। अभी सेकंड नाश्ते के लिए भी मैंने बाजरे का आटा ले लिया है। एक वाटी भर के बाजरे का आटा ले रही हूँ और पानी डाल रही हूँ इसमें। एक वाटी भर के ही पानी डाला है और फिर नमक डाल दिया है थोड़ा सा, थोड़ी सी हींग डाल रही हूँ। अभी सभी चीज़ों को पहले मिक्स करके लेंगे हम लोग। यहाँ पे मैंने दूसरा कुछ भी आप नहीं डालोगे तो भी ये डोसा बहुत मस्त बनेगा। अभी और थोड़ा सा मैंने पानी डाल के लिया है। टोटल आप लोग को दो से ढाई वाटी जितना पानी लगेगा एक वाटी आटे में। देखो इस तरह से पहले मिक्स करते लेना है। अगर पहले ही ज़्यादा पानी डाल दोगे तो लम्स हो जाएंगे, तो ऐसा ना हो, इसीलिए इस तरह से करिए। और आपको हल्का सा खट्टा चाहिए तो नींबू का रस डाल दीजिए इसमें। देखो इस तरह से मैंने इसको मिक्स करके लिया हुआ है। रवा डोसा वगैरह तो आपने काफ़ी टाइम खाया रहेगा, मगर ये बाजरे का डोसा भी बहुत मस्त लगता है। गाजर को मैंने कद्दूकस करके लिया हुआ है, वो डाल दिया है। शिमला मिर्ची को बारीक कट करके लिया हुआ है। साथ में हरा ये प्याज था वो डाल रही हूँ। एक मिर्ची के टुकड़े करके डाल रही हूँ। थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर, काला मरी का पाउडर डाल रही हूँ और अच्छे से मिला के लेंगे। देखो अभी भी बैटर गाढ़ा है थोड़ा सा, एकदम पतला बैटर रखना है अपने को। रवा डोसा का कैसा बनाते सेम वैसा ही अपने को कंसिस्टेंसी रखना है।
जिससे डोसे में एकदम जाली अच्छे से पड़ेगी। और इसमें कुछ भी नहीं डाले तो भी ये डोसा इतना क्रिस्पी बनेगा, आप देखोगे तो सिर्फ़ बाजरे के आटे से। और फिर तवे को अच्छे से गर्म करके लेना है और पानी के छींटे डाल के इसको टेम्परेचर लो करके लेना है। और फिर गैस की फ्लेम लो करके लेनी है और हल्के से तेल से ग्रीस करके लेना है अपना तवे को। देखो इस तरह से तेल से ग्रीस करके लिए। उसके बाद तेल अच्छे से गर्म हो जाए ना इसमें, उसके बाद अपने को इसमें बैटर डालना है। पहले ही बैटर नहीं डाल देना है, अच्छे से तवे को गर्म करना है। और तवा एक बार गर्म हो जाए ना, फिर गैस की फ्लेम लो करते हुए अपने को बैटर को डालना है। देखो अच्छे से हरा धनिया मैंने डाल दिया है थोड़ा सा, और फिर थोड़ा थोड़ा करके साइड से अपने को बैटर डालना है, बीच से कभी भी बैटर नहीं डालना है। आपको कभी भी जाली वाला कोई भी डोसा बनाते रहेंगे ना, तो इस तरह से साइड्स में डालिए, बीच में मत डाल दीजिए। देखो फिर ऐसे फील करते जाइए, थोड़ी थोड़ी जाली देखते हुए, और जाली खुद ब खुद पड़ेगी। इसमें सोडा इनो कुछ भी नहीं डाला ना, फिर भी आप देखोगे तो एकदम जालीदार डोसा बनेगा ये। अभी लो फ्लेम पे इसको अच्छे से पकने देना है, जब तक इसका कलर चेंज नहीं होता है ना तब तक। ऊपर से थोड़ा सा तेल, घी, बटर, आपको जो भी खाना पसंद हो आप डाल सकते हो इसमें। बच्चों के टिफिन बॉक्स वगैरह में भी इसको बना के दे सकते हो। मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में, इवनिंग स्नैक्स में, रात के डिनर में, कभी भी ये दोनों में से नाश्ता आप बना ही सकते हो, इतना हेल्दी है। अब बच्चे ऐसे सब्जी रोटी वगैरह नहीं खाते तो आप ऐसा बना के उनको दे सकते हो। लो फ्लेम पे कम से कम पाँच से सात मिनट ये डोसा लगेगा पकने के लिए, मगर उसके बाद इतना क्रिस्पी डोसा बनेगा ना, देखो आसानी से खुद ब खुद साइज छोड़ देगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अभी मैंने इसको पलट के भी सेक के ले रही हूँ, आप चाहिए तो एक ही तरफ सेक के भी ये डोसा बना सकते हो। काफी हेल्दी टेस्टी है दोनों के दोनों। ये देखो ये डोसा बनके रेडी हो चुका है, दोनों तरफ से मैंने इसको सेक के लिया था। कोई भी केचप, चटनी किसी के भी साथ आप इसको एंजॉय कर सकते हो। आप भी बना के जरूर ट्राई करना ये बाजरे से बनी दो रेसिपी।